Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे YouTube channel JR Tutorials में। तो दोस्तों कैसे चल रही है आपकी स्टडीज एंड पढ़ाई यार, जरूर से कमेंट करके हमें बताओ। तो आप लोग के लिए पूरा सिलेबस ऑलरेडी अपलोडेड है, तो आप आराम से बैठ के जब चाहे मर्जी आप वीडियोस को ओपन करके देख सकते हो, पढ़ाई करते रहो अलग अलग सब्जेक्ट्स के लिए, ठीक है। मिड टर्म एग्जाम्स नजदीक है तो उसके लिए भी पढ़ाई जारी रख लेना। तो आज का जो वीडियो होने वाला है वो है हमारे लिए यानी प्रॉब्लम सेट का जो हम हमारा चल रहा था, तो वो है लेक्चर नंबर टू। जी हाँ दोस्तों, हमने स्टार्ट किया हुआ था एक चैप्टर ट्रिग्नोमेट्री का प्रॉब्लम सेट। Trigonometry चैप्टर पूरा कंप्लीटेड है, lecture by lecture videos available है, वो तो आप देख ही सकते हो। लेकिन ये प्रॉब्लम सेट वीडियो जब आप देखोगे तो हार्ड क्वेश्चन जो होते हैं यानी कि हॉट क्वेश्चन जो होते हैं या फिर कुछ ऐसे यूनिक क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछने के चांसेस होते हैं वो इस प्रॉब्लम सेट के थ्रू कवर हो जाते हैं और आप लोग का एक तरीके से रिविजन हो जाता है। तो जरूर से आप लोग देखना इस वीडियो को। और हम ज्यादा क्वेश्चंस नहीं लेते, हम दो दो तीन तीन क्वेश्चंस ही एक दिन में यानी एक लेक्चर में कराते हैं, जो कि छोटा वीडियो बनता है, पंद्रह minute ten to fifteen minutes के ही वीडियो बनना हम बनाते हैं ताकि आप लोग को फटाफट से बता सके, ठीक है। तो आज का वीडियो भी हमारा वही होने वाला है जिसमें अगेन हम दो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन नंबर थ्री एंड फोर। आप लोग बने रहना। साथ ही में हमारे कुछ सोशल मीडिया अकाउंट्स है, इंस्टाग्राम एप्लीकेशन हमारा JR Tutorials का खुद का और हमारा टेलीग्राम, उसको ज्वाइन एंड जरूर से फॉलो कर लेना, ठीक है। चलिए वीडियो की शुरुआत करेंगे। तो हमने लास्ट लेक्चर में क्वेश्चन नंबर वन एंड टू पूरा देख लिया था। आज क्वेश्चन नंबर थ्री का सबसे पहला क्वेश्चन हम देखेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या बोल रहा है, if tan theta is equal to two find the values of other trigonometric ratio. हमको क्या दिया है, टेन थीटा का वैल्यू दिया हुआ है, ठीक है। हम लोग को बाकी जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो होते हैं जैसे साइन थीटा होता है, कॉस थीटा होता है, कॉट थीटा होता है या फिर कोसेक थीटा होता है, इसका वैल्यू निकालना है। लेकिन एक चीज तो उन्होंने बोल रखा है कि भैया टेन थीटा का वैल्यू टू है, ठीक है। तो हमको एक फॉर्मूला पता है, अगर आप एक चीज जानते हो दोस्तों तो हमें एक फॉर्मूला पता है एक ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी का। We know that, we know that, देखो ध्यान से देखना इस चीज को, एक सेकंड, आंख में कुछ चला गया मेरे, हाँ, we know that, ठीक है, we know that, क्या लग रहा है आंख में, सॉरी गाइस कुछ तो आंख में मेरे जा रहा था, ओके। तो क्या बोल रहे हैं, we know that, हम लोग को एक फॉर्मूला पता है, क्या होता है दोस्तों, टेन से रिलेटेड एक फॉर्मूला है, one plus tan square theta is equal to sec square theta. ये फॉर्मूला हम जानते हैं, ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी का फॉर्मूला है, करेक्ट है, ये हम जानते हैं। तो one plus tan square theta is equal to sec square theta, sine square theta plus cos cos square theta is equal to one, ये हमने को फॉर्मूला पता है। तो इसमें अगर मुझे पता है टेन का वैल्यू टू है, टेन थीटा का वैल्यू टू है, तो हम लोग डाल सकते हैं यहाँ पे वन प्लस टेन का टेन थीटा का वैल्यू क्या है टू, तो टू का स्क्वायर हो जाएगा is equal to sec square theta, यानी कि वन प्लस टू का square four is equal to sec square theta. तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, sec square theta is equal to five. तो अगर हम बात करें sec square theta is equal to five, तो हम लोग एक चीज क्लियर कट बता सकते हैं यहाँ पे कि हमारा जो सेक थीटा का जो वैल्यू आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, हम लोग को चाहिए ना सेक थीटा, मतलब ट्रिग्नोमेट्री रेशियो हमें निकालना है तो सेक थीटा उसमें से एक है, तो हमें स्क्वायर नहीं चाहिए, हमें सेक थीटा चाहिए। तो sec theta is equal to क्या हो जाएगा, अंडर रूट ऑफ फाइव। तो सेक थीटा का वैल्यू आ गया अंडर रूट ऑफ फाइव, ये हमारा पहला निकल गया। अब मुझे बताओ इसके अलावा और क्या ऐसा चीज होता है जो हमें फाइंड करने की जरूरत है। अब मुझे बताओ, हमको टेन पता है, हमको सेक पता है, अगर मुझे सेक पता है तो मैं इससे क्या निकाल सकता हूँ, कॉस थीटा निकाल सकता हूँ। बताओ मुझे cos theta is equal to क्या होता है, वन अपॉन सेक थीटा होता है।
तो कॉस थीटा निकल जाएगा। तो cos theta is equal to one upon sec theta, sec theta कितना है, अंडर रूट ऑफ फाइव, तो वन अपॉन रूट फाइव आ गया कॉस थीटा का वैल्यू, ठीक है। उसी प्रकार और भी जो ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटीज, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो होते हैं उसके फॉर्मूलाज हम डाल के वैल्यूज को निकाल सकते हैं। तो ये हमने निकाल दिया सेक थीटा। सेक थीटा का वैल्यू क्या होता है, रूट फाइव। सेक थीटा का रूट फाइव पता है हमको, टेन थीटा का वैल्यू टू दिया हुआ है, कॉस थीटा हमने निकाल दिया। अगर आपको कॉस थीटा पता है और आपको सेक थीटा भी पता है तो आप एक और चीज निकाल सकते हो। पहली बात तो कॉस थीटा अगर पता है आप साइन निकाल सकते हो ऐसे। We know that sine square theta, यहां पे भी लिख दो ऐसा डायलॉग, एक डायलॉग लिखना अच्छा लगता है। We know that, कौन सा वाला, we know that, we know that एक फॉर्मूला है आपका, कौन सा वाला, sine square theta plus cos square theta is equal to one. ये फॉर्मूला हम जानते हैं, बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। इसमें मुझे कॉस थीटा का वैल्यू पता है जो कि वन अपॉन रूट फाइव, तो साइन स्क्वायर थीटा मेरे को यहां से मिल जाएगा, प्लस कॉस का थीटा का वैल्यू क्या है वन अपॉन रूट फाइव, इसका क्या हो जाएगा स्क्वायर हो जाएगा क्योंकि ये कॉस स्क्वायर स्क्वायर में है, ठीक है, ये हो जाएगा। अब यहां पे सॉल्व कर लो इसको, साइन स्क्वायर थीटा बराबर प्लस वन का square is one, root five का square is five is equal to one. One upon five को वन के पास भेजूंगा तो माइनस में हो जाएगा, यानी sine square theta will be equal to one minus one upon five, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, sine square theta is equal to five multiply by one is five, five minus one is four, four upon five आ जाएगा, ठीक है, सिंपल है। अब मुझे बताओ साइन थीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा, under root of four upon five, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या बोल सकते हैं, साइन थीटा का जो वैल्यू आ जाएगा वो हो जाएगा अंडर रूट ऑफ फोर यानी टू, और फाइव का रूट हो जाएगा रूट फाइव, यानी कि two upon root five value आ गया। किसका आया ये वैल्यू, साइन थीटा का वैल्यू आ गया। Two divide by root five is the value of sine theta. कितना इजी क्वेश्चन था ये। तो हमने इस तरीके से चार चीज अभी हमारे पास टोटल छह होते हैं ना, साइन, कॉस, फिर कॉसेक, सेक, टेन और कॉट। तो हमारे पास टेन है, तो टेन के हेल्प से मैं कॉट भी निकाल सकता हूं, टेन की हेल्प से मैं कॉट निकाल सकता हूं, because we know that, we know that कि जो कॉट थीटा होता है, जो कॉट थीटा होता है वो क्या होता है, वन अपॉन टेन थीटा होता है, उल्टा होता है उसका। या फिर अगर आप डायरेक्टली टेन आपको पता है तो टेन का उल्टा कर दोगे तो भी आ जाएगा, या फिर कॉस अपॉन साइन कर दोगे तो भी कॉट मिल जाएगा, लेकिन ये बेटर होता है, बेटर होता है। तो कॉट थीटा निकालना है मुझे, तो cot theta will be equal to one upon tan theta. Tan theta का वैल्यू हम जानते हैं ना, टेन थीटा क्वेश्चन में ही दिया है टू है, तो cot theta is equal to one by two directly आ गया। तो ये आ गया कॉट थीटा का वैल्यू। क्या बच गया, हमने टेन निकाला हुआ है, मतलब निकाला हुआ क्या क्वेश्चन में दिया हुआ है, सेक है, कॉस, कॉस थीटा है, हमारे पास साइन है, बस एक चीज बच गया है मुझे लगता है जो कि है कोसेक थीटा। तो हम लोग कोसेक थीटा भी निकाल लेते हैं। कैसे निकालोगे कोसेक थीटा, तो cosec theta is equal to one upon sine theta होता है, सिंपल सी बात है, ठीक है ना। तो cosec theta is equal to one upon sine theta का वैल्यू कितना है हमारे पास, देखो साइन थीटा का वैल्यू है two upon root five, two upon root five जो है ये इसका वैल्यू है, ठीक है। तो क्या आ जाएगा कोसेक थीटा का value, Cosec theta is equal to ये रूट फाइव ऊपर जाएगा और नीचे आ जाएगा टू, ठीक है। तो ये इसका आंसर आ गया, यानी कॉसेक थीटा का वैल्यू भी हमने निकाल दिया। तो इस तरीके से छह के छह ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो के वैल्यूज हमारे पास अवेलेबल है। एक तो आपको क्वेश्चन में दिया था और उसके हेल्प से हमने सबसे पहले निकाल लिया सेक थीटा जो कि आ गया रूट फाइव, फिर हमने निकाल लिया कॉस थीटा जो कि आ गया वन अपॉन रूट फाइव, उसके बाद हमने निकाल लिया हमारा साइन थीटा जो कि आ गया टू अपॉन रूट फाइव, उसके बाद हमने कॉस थीटा निकाल लिया जो कि है वन बाई टू, उसके बाद हमने निकाल लिया कॉसेक थीटा जो कि है रूट फाइव अपॉन टू। कितना इजी क्वेश्चन था दिखने में, हमको लगता है यस it is tough, लेकिन ट्रस्ट मी दोस्तों ऐसे ट्रिग्नोमेट्रिक के चीजें निकालना हमारे लिए इतना ज्यादा इजी होता है कि मैं क्या ही बताऊं आप लोग को। मतलब मुझे ऐसा बताते टाइम भी कितना इजी लग रहा है कि यार कितना इजी है, आंख बंद करके आप लोग सॉल्व कर सकते हो, इतना इजी कॉन्सेप्ट होता है। लोग आपको डराते हैं, लोग आपको बहुत सारी चीजें बोलते हैं कि ट्रिग्नोमेट्री बहुत हार्ड है, ऑप्शन में छोड़ के चले जाओ, लेकिन यार मैं सिंपल सा एक चीज बोलता हूँ यार, ट्रिग्नोमेट्री से इजी ना कुछ है ही नहीं यार पूरे ज्योमेट्री के अंदर, सबसे इजी है। लेकिन आपको क्या पता होना चाहिए, आपको फॉर्मुलेज पता होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जितने भी चीजें हमने की है ये फॉर्मूले की हेल्प से तो की। आपको अगर पता ही नहीं है कि कॉट थीटा का मतलब वन अपॉन टेन थीटा होता है, आपको पता ही नहीं है कॉसेक थीटा मतलब वन अपॉन साइन थीटा होता है, तो आप कैसे बताओगे? समझ में आ रहा है? तो यही चीज है और कुछ नहीं दोस्तों। चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। एक लाख आखिरी क्वेश्चन आज का, मतलब जैसे मैंने बोला कि हर दिन हम दो दो क्वेश्चन ही कराते हैं, ज्यादा वीडियो का लेंथ लंबा नहीं करना है, दस पंद्रह मिनट बहुत हो गया रोज का। और आप लोग के लिए तो वैसे पूरा सिलेबस अवेलेबल है, साइंस, मैथ्स और पूरा एसएसटी, तो वो तो आप पढ़ ही रहे होंगे, मतलब उसके अलावा भी आप एक्स्ट्रा ये देख रहे हो, मतलब बहुत अच्छी बात है और बहुत अच्छी तरीके से आपके मार्क्स आप निकाल सकोगे प्रैक्टिस करके। इसमें क्या बोल रहा है, सेक थीटा का वैल्यू दिया हुआ है thirteen upon twelve. If sec theta is given here thirteen upon twelve, find the values of other trigonometric ratio. Same उसी प्रकार का क्वेश्चन है, फिर भी मैं इसको होमवर्क नहीं दूंगा, आप लोग के लिए सॉल्व कराऊंगा। क्या है कि आपको इस बार सेक थीटा का वैल्यू दिया है, तो again we know formula, again we know that the formula is, ठीक है ना, फॉर्मूला क्या है, one plus tan square theta is equal to sec square theta. तो one plus tan square theta is equal to sec का थीटा का वैल्यू हमको पता है जो कि है थर्टीन अपॉन ट्वेल्व, तो इसका क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, करेक्ट है। तो ये क्या हो जाएगा, आप मुझे बताओ, one plus tan square theta is equal to ये हो जाएगा थर्टीन का स्क्वायर is one sixty nine upon twelve का स्क्वायर होता है वन फोर्टी फोर। अब ये पूरे वैल्यू को वन के पास लेके आऊंगा तो क्या हो जाएगा, one minus one sixty nine upon one forty four, और इधर अकेला बच जाएगा यहाँ पे कौन, देखो ये यहाँ पे आ जाएगा और टेन उधर जाएगा। या फिर एक सिंपल सी बात है, मैं क्या करता हूं टेन स्क्वायर को इधर ही रखता हूं, देखो नहीं तो माइनस माइनस का मजा नहीं आता है ना आप लोग को, माइनस सिंबल अच्छा नहीं लगता है, तो ये टेन स्क्वायर को मैं एज it is इधर ही रखता हूं, ठीक है, is equal to ये one sixty nine upon one forty four था, इसके सामने करता हूं माइनस वन, यानी प्लस वन उठा के इधर पे क्या आ जाएगा, माइनस वन में आ जाएगा। समझ में आ रहा है, क्लियर है? तो चलो सॉल्व करते हैं अभी इसको। तो tan square theta is equal to ये क्या हो जाएगा, one forty four multiply by one is one forty four, तो one sixty nine minus one forty four cross multiplication हुआ है और कुछ नहीं, नीचे वन फोर्टी फोर, ठीक है। एक सौ सिक्सटी नाइन में से वन फोर्टी फोर माइनस करो कितना बचेगा, नाइन में से चार गया पांच, छह में से चार गया दो, मतलब ऊपर क्या बचेगा पच्चीस, यानी कि tan square theta is equal to twenty five upon one forty four. हमें चाहिए टेन का वैल्यू, यानी tan is equal to tan theta is equal to क्या हो जाएगा, अंडर रूट में चले जाएगा ट्वेंटी फाइव अपॉन वन forty four, तो आपका वैल्यू आ जाएगा डायरेक्टली क्या आ जाएगा दोस्तों, कि कौन बताएगा, मतलब इससे सिंपल कुछ चीज हो सकता है क्या, कौन बताएगा? Root twenty five five, root one forty four is twelve, यानी फाइव बाई ट्वेल्व आएगा। तो आपका आंसर आ गया देयरफॉर टेन थीटा का जो वैल्यू आ गया वो आ गया दोस्तों कितना, फाइव अपॉन वन फोर्टी फोर का कितना होता है ट्वेल्व। तो tan theta is equal to five upon twelve. तो आपने दो चीज निकाल लिया, एक तो सेक थीटा ये आपको दिया हुआ था क्वेश्चन में, ठीक है, सेक थीटा दिया है थर्टीन बाई ट्वेल्व, आपने tan theta five by twelve निकाल दिया। अब बाकी के चार फटाफट निकालते हैं। अब आपके पास क्या क्या अवेलेबल है वो देखो, आपके पास टेन थीटा है तो आप कॉट थीटा निकाल सकते हो, तो cot theta will be equal to one upon tan theta, बराबर। कॉट थीटा का मतलब क्या होता है, वन अपॉन टेन थीटा ना, मतलब समझ लो कि आपका पहला था, ठीक है, ये आपने दूसरा चीज निकाल लिया टेन थीटा। वैसे ही तीसरा चीज निकालने जा रहे हो अभी जो कि है कॉट थीटा। तो कॉट थीटा का फॉर्मूला क्या है, वन अपॉन टेन थीटा, यानी कि one upon five by twelve. अब ये one upon five by twelve तो ट्वेल्व ऊपर चले जाएगा, फाइव नीचे आ जाएगा, यानी कि देयरफॉर आपका कॉट थीटा का जो वैल्यू आ जाएगा वो हो जाएगा ट्वेल्व अपॉन फाइव। खत्म कहानी। ये आ गया कॉट थीटा का वैल्यू, कितना इजी था। वैसे ही तीसरा चीज निकालो, तीसरा नहीं चौथा चीज निकालो। अब आपके पास क्या अवेलेबल है और क्या निकाल सकते हो, तो आपके पास देखो सेक भी अवेलेबल है। आपको पता है सेक का उल्टा होता है कॉस, यानी कि कॉस थीटा जो होता है वो होता है वन अपॉन सेक थीटा। ये आपको फॉर्मूला पता ही है, cos theta is equal to one upon sec theta का वैल्यू कितना दिया थर्टीन अपॉन ट्वेल्व, तो one upon thirteen by twelve. अब इसका उल्टा हो जाएगा, वन अपॉन में है ना, तो ये थर्टीन बाई ट्वेल्व क्या हो जाएगा, ट्वेल्व अपॉन थर्टीन बन जाएगा। तो देयरफॉर आपको मिल गया cos theta is equal to twelve by thirteen. ये आ गया आपका एक और आंसर जो कि आ गया कॉस थीटा का। तो कॉस थीटा का वैल्यू भी पता चल गया। अब क्या बच रहा है, कॉट है, टेन है, सेक है, कॉस है, अब बचा साइन और कोसेक। साइन और कोसेक बचा, तो साइन थीटा कैसे निकालोगे, साइन थीटा का वैल्यू कैसे निकालेगा? देखो साइन निकालने के लिए कोसेक चाहिए था, तो साइन भी नहीं है कोसेक भी नहीं है, लेकिन मुझे एक चीज पता है अगेन, जैसे मैंने बोला कॉस मुझे पता है, तो अगर कॉस पता है तो मैं साइन निकाल सकता हूं बाय यूजिंग द फॉर्मूला, ठीक है। तो we know that, we know that, क्या पता है हम लोग को, we know that sine square theta plus cos square theta is equal to one, जिसमें मुझे साइन स्क्वायर थीटा का वैल्यू नहीं पता है, लेकिन कॉस का वैल्यू पता है मुझे। कॉस थीटा का वैल्यू है ट्वेल्व अपॉन थर्टीन, तो ट्वेल्व अपॉन थर्टीन कॉस के जगह पे लिख दिया और इसका होएगा स्क्वायर, क्योंकि ये स्क्वायर है फॉर्मूले में, इज इक्वल टू वन। तो sine square theta will be equal to, ये वन इधर ही है, माइनस हो जाएगा ट्वेल्व का स्क्वायर one forty four upon thirteen का स्क्वायर इज one sixty nine, one sixty nine multiply करो, sine square theta is equal to क्या हो जाएगा, one sixty nine multiply by one is one sixty nine minus one forty four is twenty five upon one sixty nine. समझ में आया, क्रॉस मल्टीप्लाई किया और कुछ नहीं किया। वन सिक्सटी नाइन वन जा वन सिक्सटी नाइन, वन सिक्सटी नाइन में से वन फोर्टी फोर माइनस और ट्वेंटी फाइव बचा ट्वेंटी फाइव अपॉन सिक्सटी नाइन। हमको चाहिए साइन थीटा का वैल्यू, तो ये अंडर रूट में चले जाएगा, यानी twenty five upon one sixty nine under root में चला गया। तो देयरफॉर क्या आया वैल्यू आया, sine theta will be equal to twenty five का रूट होता है फाइव, वन सिक्सटी नाइन का रूट होता है थर्टीन, तो साइन थीटा का वैल्यू आ गया फाइव अपॉन थर्टीन। कितना इजी है, अब बताओ मुझे, इससे सिंपल कुछ हो सकता है कि? तो आ गया आपका साइन थीटा, बस एकमात्र चीज रह गया है आपका, क्या रह गया है बताओ, क्या रह गया है, साइन थीटा निकल गया। अब उसके हेल्प से आप निकाल लो कॉसेक थीटा। तो कॉसेक थीटा का मतलब क्या होता है, कॉसेक थीटा।
Cosec theta is equal to one upon sine theta, बराबर, इज इक्वल टू, तो वन अपॉन साइन थीटा कितना है, फाइव अपॉन थर्टीन है, तो ये उल्टा हो जाएगा तो थर्टीन अपॉन फाइव बन जाएगा। तो therefore cosec theta is equal to thirteen by five. ठीक है, सभी क्वेश्चंस को क्रॉस चेक कर लेना, ये आपका आ गया फाइनल आंसर, खत्म कहानी। अब बताओ कितना इजी है, है कि नहीं दोस्तों? तो यही ये चीज है trigonometry. If you know the concept जो हमने सिखाया हुआ है आपको लेक्चर बाय लेक्चर जो हमने पढ़ाए थे, वो अगर आपने देखा हुआ है तो आपको ये सब चीज हलवा लग रहा होगा। मैं ट्रस्ट में ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं, बच्चे घबरा जाते हैं, छोड़ के आ जाते हैं ऑप्शन में, लेकिन मैं ये चीज आपके सामने करा रहा हूं because I know the formula and if you know the formula, if you know the concept, how to solve this example, definitely will go, मतलब बहुत अच्छा आप स्कोर कर सकते हो। देखो बहुत ज्यादा फास्ट बोलने की कोशिश किया था, तो मतलब मैं आपको एक चीज बोल सकता हूं कि यार बहुत ईजी होता है, कोई टेंशन नहीं और कोई परेशानी नहीं होगी आप लोग। इसी के साथ आज का वीडियो मैं एंड करता हूं दोस्तों। जैसे मैंने बोला कि हम दो क्वेश्चन कराने वाले थे आज, तो दो क्वेश्चन करा लिया। ऐसे और भी क्वेश्चन है, प्रूव दैट वाले एग्जांपल्स भी है जो कि हम लोग देखेंगे दो दो तीन तीन हर दिन, तो टेंशन मत लेना, बहुत जल्दी ये कंप्लीट हो जाएगा। और अभी तो सिर्फ अक्टूबर ही चल रहा है, आप जानते ही हो, तो टेंशन की कोई बात नहीं है, आराम से मेहनत करते रहो। जो वीडियोस हमने ऑलरेडी बनाए हैं उसको देखो, उसके अंदर जो कॉन्सेप्ट है उसके ऊपर ज्यादा फोकस करो और जितना हो सके एग्जाम्पल्स के तौर पे एग्जाम्पल्स को लेके प्रैक्टिस करते रहो और चीजों को लर्न करने का हैबिट डालो। ठीक है दोस्तों, तो चलो आज का वीडियो इसी के साथ एंड करते हैं। ये वीडियो उम्मीद करता हूं आपको पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करना अपने सभी दोस्तों के साथ, और फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हो तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। ठीक है दोस्तों, तो चलो जल्दी मिलेंगे फिर एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.